सर्दी जुकाम से लेके कैंसर तक के सभी डिजीज़ में फूड का एक बहुत बड़ा रोल होता है। कोरोना काल में ये हमने बहुत अच्छी तरह से जाना। ऐसा लग रहा था जैसे नॉर्मल बीमारियां तो चली ही गई है, लोग बीमार ही नहीं पड़ते, हम ही हम भी हेल्दी फील कर रहे थे और इसका एक बहुत बड़ा रीज़न फूड भी था। लोग घर पे घर पर ही खाना खा रहे थे, नॉर्मल फूड ही ले रहे थे। मैं जानता हूं आप लोग भी हेल्दी रहना चाहते हैं, आप लोग भी body को स्लिम रखना चाहते हैं, एनर्जेटिक फील करना चाहते हैं और अपने immunity को हमेशा बूस्टअप रखना चाहते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ और जानिए कैसे पा सकते हैं सब कुछ एक साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मैं doctor Raghav Pujara, naturopathy consultant, life coach. दोस्तों, लास्ट वीडियो को आप सबने बहुत पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने वीडियो को शेयर भी किया, कमेंट्स भी बहुत सारी आई। आज का वीडियो स्पेशली उनके लिए डेडिकेटेड है जिन्होंने कमेंट में लिखा था यस I want. तो दोस्तों, लास्ट वीडियो के बारे में शॉर्ट में कह दूं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ I card में मैंने लिंक डाल रखी है, डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक डाल रखी है, आप ज़रूर देख लीजिए वो वीडियो। मैं शॉर्ट में उसकी समरी कहूँ तो कैसे हमने उस वीडियो में देखा था कि क्यों यंग एज में ही हमारे आर्थराइटिक प्रॉब्लम शुरू हो गए हैं आज के समय में, उसकी वज, उसकी वजह क्या है। हमने एसिड और अल्कलाइन के बैलेंस के बारे में समझा था, कैसे हमारा body उसे बैलेंस करता है। तो दोस्तों, हमारे body में pH लेवल होता है जो नॉर्मली सेवन होना चाहिए, लेकिन अगर उससे कम हो जाए वो pH लेवल तो body एसिडिक बन जाता है, उससे ज़्यादा हो जाए सेवन से तो वो अल्कलाइन body कहा जाता है। दोनों एक्सट्रीम लेवल पे नुकसान करता है। हमें body को नॉर्मल कंडीशन में रखना है, बैलेंस रखना है। सो, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं उसके बारे में हम आज के वीडियो में जानेंगे। आजकल का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि हमारे body एसिडिक बनते जा रहे हैं, एसिडिक हो गए हैं, पूरी दुनिया ये प्रॉब्लम से लड़ रही है और इसीलिए पूरी दुनिया में आज ये ट्रेंडिंग टॉपिक बन गया है। alkaline diet के नाम से लोग कैंपेन चला रहे हैं, वेगनिज्म, vegetarianism के नाम से लोग कैंपेन चला रहे हैं। तो पूरी दुनिया में लोग नॉनवेज वगैरह से भाग के alkaline diet और रॉ डाइट के पीछे पड़ रहे हैं। ये आज रिसर्च करके वो लोग जान रहे हैं, लेकिन हमारे शास्त्रों में बरसों से ये लिखा हुआ है और हमारे शास्त्रों में इसके ऊपर बहुत सारी किताबें भी लिखी हैं।
बस प्रॉब्लम यही है कि हम अपना छोड़ के पराये के ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। जब फॉरेन से वो आता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हम अगर ट्रेडिशन की बात करते हैं तो हम ऑर्थोडॉक्स में गिने जाते हैं। तो दोस्तों, अगर हम अपनी अपने आप को नहीं पहचानेंगे, अपने आप का रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, तो नेचुरली हमें फॉरेन वाले हम पे रूल रूल करेंगे। तो आज हम जानेंगे कि कैसे हमारे डाइट में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमें खानी चाहिए कि जिसकी वजह से हमारा पीएच लेवल नॉर्मल रहे और हमारा body एसिडिक ना बने और बहुत सारे डिजीज़ से हम बच सकें और बहुत बहुत ही अच्छी immunity के साथ हम जी सकें। तो आइए वन बाय वन देखते हैं ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जो खाने से हमारा body नॉर्मल रह पाएगा। तो हमारे body में अल्कलाइन लेवल बढ़ाने वाला जो सबसे पहला फूड है वो है हरी पत्तियों वाली भाजियाँ। धनिया, पुदीना, करी पत्ता, पालक, मेथी, ये जितनी भी हरी पत्तियों वाली भाजियाँ हैं वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अल्कलाइन लेवल रखती हैं और वो हमारे body का पीएच लेवल बहुत ही अच्छी तरह से मेंटेन कर पाएंगी। देन दूसरा पॉइंट है वो है सलाद। हमारे फूड में, हमारे रेगुलर रूटीन फूड में सलाद का एक बहुत बड़ा पार्ट होना चाहिए, क्योंकि सलाद बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अल्कलाइन लेवल हमारे body में पैदा करता है, जिसमें ककड़ी है, गोबीज है, टमाटर है, देन शिमला मिर्च। शिमला मिर्च में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अल्कलाइन लेवल पाया जाता है। तो ये सारे सलाद के रूप में हमें खाने चाहिए और कच्चे ही खाने चाहिए हो सके उतने, तो उससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। Then third point is, third food is हरी सब्जियां। सब्जियों में हम जितनी भी सब्जियों का नाम लें वो सारी सब्जियां अल्कलाइन लेवल बढ़ाने वाली होती हैं, लेकिन ज़्यादातर अल्कलाइन लेवल जो उसमें से ख़ास है उसमें लौकी है, गाजर है, भिंडी है, देन ब्रोकोली है, पत्ता गोभी है, ये सारी चीज़ें, करेला है, ये सारे जो सब्जियां हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अल्कलाइन लेवल है। तो ये सारी सब्जियों को हमें लेना चाहिए, लेकिन उसके ऊपर जितने ज़्यादा संस्कार हम करते हैं, जितने ज़्यादा प्रोसेस हम करते हैं, उतना ही उनका एसिडिक लेवल बढ़ता जाता है। तो कम से कम प्रोसेस में हमें ये फूड बनाने चाहिए और उससे हमारा अल्कलाइन लेवल मेंटेन करना चाहिए। देन द फोर्थ फूड, चौथा फूड है वो है सीजनल फ्रूट्स। दोस्तों, फ्रूट्स के बारे में जब बात आती है तब आजकल ऐसा हो गया है कि 12 महीने हर एक फ्रूट मिलता है। तो कैसे पहचान करें कि हमें कौन सा फ्रूट खाना चाहिए, क्योंकि 12 महीने तक उगाने के लिए सारे फ्रूट्स में बहुत सारे केमिकल्स और पेस्टिसाइड्स डालने पड़ते हैं। तो इसका सबसे आसान तरीका है कि जो फ्रूट सबसे सस्ता मिलता हो वही फ्रूट लेके खाना चाहिए, क्योंकि सीज़न जिसकी होती है वही फ्रूट सस्ता मिलता है।
तो जितने भी सीजनल फ्रूट्स हैं, जिसकी जि, ज, जिस टाइम पे सीज़न होती है उस टाइम पे वो फ्रूट खाने से बहुत ही अच्छी तरह से हमें अल्कलाइन लेवल मिलता है, पीएच लेवल हमारा मेंटेन होता है। उसमें से कुछ फ्रूट हैं जिसका नाम मुझे लेना ही चाहिए, जैसे कि केला बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अल्कलाइन लेवल रखता है, जैसे कि आंवला, आंवला है, ऑरेंज है, पाइनएप्पल है, तरबूज है, ये सारे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अल्कलाइन लेवल रखने वाले फ्रूट्स हैं। और जितने भी साइट्रिक फ्रूट हैं, साइट्रिक फ्रूट यानी खट्टे फ्रूट जितने भी हैं वो भी सारे एसिडिक नहीं लेकिन अल्कलाइन हमारे बॉडी में इफेक्ट देते हैं। तो ये चौथा पॉइंट था। उसके बाद का जो पांचवा पॉइंट है वो है स्प्राउट्स। जितनी भी चीज़ों को हम स्प्राउट कर सकते हैं वो सारी चीज़ें हमें स्प्राउट करके खानी चाहिए। चना है, मूंग है, मेथी है, बाजरा है, अल्फा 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 ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल प्रोडक्ट है, पावरफुल फूड है जो हमें रेगुलर लेना चाहिए और इससे अल्कलाइन लेवल बहुत ही अच्छी मात्रा में बढ़ता है। तो स्प्राउट्स हमें लेने चाहिए। इसके बाद का सिक्स्थ फूड है वो है ऑनियन एंड गार्लिक। हाँ दोस्तों, ऑनियन और गार्लिक ये दोनों ही alkaline Food है। ज़्यादातर लोगों को ये एसिडिक लगता है क्योंकि ये खाने के बाद acidity भी होती है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि इसका प्रॉब्लम है उस पर होने वाली प्रोसेस, उस पर होने वाले संस्कार। जितनी ज़्यादा प्रोसेस और हमारी ऑनियन और गार्लिक बनाने की प्रोसेस ही ऐसी है कि जिसकी वजह से इसके बहुत सारे बेनिफिट जो हैं वो हम मिस कर जाते हैं और इसके जितने भी नुकसानकारक पार्ट हैं वो हम ले लेते हैं। तो इसे कम से कम प्रोसेस करके लीजिए, इससे बहुत ज़्यादा मात्रा में फ़ायदा मिलता है। Then next point is, seventh point is lemon. इसको मैं अलग से इसलिए बता रहा हूँ लेमन को, नींबू को, क्योंकि नींबू एक बहुत ही बढ़िया अल्कलाइन प्रोडक्ट है और इतना ही नहीं, ये बहुत ही बढ़िया डिटॉक्सिफाइंग प्रोडक्ट है। तो नींबू पानी हमें रेगुलर लेना चाहिए, नींबू को अलग-अलग तरीके से यूज़ करना चाहिए ताकि हमारे बॉडी का अल्कलाइन लेवल मेंटेन रहे। देन इसके बाद का आठवां पॉइंट, आठवां फूड जो है वो है वीट ग्रास। वीट ग्रास के बारे में एक अलग से वीडियो बन सकता है, इतना बड़ा पॉइंट है ये, लेकिन शॉर्ट में बताऊं तो वीट ग्रास को हम कैंसर तक की प्रॉब्लम में एज ए ट्रीटमेंट खिलाते हैं, यानी कि इसमें अल्कलाइन लेवल बढ़ाने की मात्रा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। तो हमें वीट ग्रास को रेगुलरली लेना चाहिए, लेकिन सबसे आइडियल है कि हम घर पे उगाएं और 9 इंच का जब गेहूं बन जाए, गेहूं का घास बन जाए, तब उसे काट के तुरंत ही उसका जूस बना के पी लें, क्योंकि गेहूं के जवारे को काटने के बाद आधे घंटे में ही उसका न्यूट्रिशन वैल्यू कम होना शुरू हो जाता है। तो हम बाज़ार में जाके जूस पीते हैं या फिर कटा हुआ जो वीट ग्रास है वो हम घर पे मंगवाते हैं, उसकी इतनी ज़्यादा इफ़ेक्ट हमें नहीं मिलती है क्योंकि ये बहुत ही पहले काटा गया होता है।
लेकिन उसके सामने ही अगर कोल्ड प्रोसेस से उसका पाउडर फॉर्म किया जाए, जो कि आजकल बाज़ार में भी मिल रहा है, तो हम वो पाउडर ले सकते हैं, वो ज़्यादा बेनिफिट करेगा इनफैक्ट। तो ये सारे प्रोडक्ट, ये सारी चीज़ें अल्कलाइन लेवल बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं, बहुत ही अच्छी तरह से ये हमारा बॉडी का अल्कलाइन लेवल मेंटेन करेगी। और दोस्तों इसके साथ ही एक और बात मैं बता दूं कि ये सारे फूड जो मैंने आपको बताए वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी मात्रा में अल्कलाइन लेवल बढ़ाते तो हैं ही, लेकिन इसे किस फॉर्म में लेना चाहिए वो भी बहुत ज़रूरी है। तो जितने भी हो सके उतने चीज़ों को रॉ फॉर्म में लिया कीजिए, कच्चे ही खाया कीजिए, तो ये ज़्यादा इफ़ेक्ट करेंगे। जिसे कच्चा नहीं खा सकते हैं उसका जूस बना के लीजिए, तो जूस भी बहुत ही पावरफुल थेरापी है, तो ये बहुत ही अच्छा अल्कलाइन प्रोडक्ट बनेगा अगर इसका हम जूस बनाते हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनका जूस और रॉ फॉर्म दोनों में हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो उनको हम बॉईल करके खा सकते हैं, या फिर किसी किसी को कच्चा खाने से गैस वगैरह भी बनता है तो उनको भी हल्का सा बॉईल करके ये सारी प्रोडक्ट लेनी चाहिए। तो ये तीन तरीके से हम ले सकते हैं, रॉ ले सकते हैं, जूस में ले सकते हैं या फिर बॉईल करके ले सकते हैं। इसके ऊपर जितने भी संस्कार होते हैं वो सारे के सारे धीरे-धीरे सारे फूड को एसिड की ओर ले जाते हैं। तो हमें ये ध्यान में रखना है और इसी फॉर्म में ये सारे फूड को लेना है जिससे हमारे बॉडी का पीएच लेवल मेंटेन हो और हमारे बॉडी का अल्कलाइन लेवल बढ़े। इससे ना सिर्फ अल्कलाइन लेवल बढ़ता है, हमारे बॉडी में बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इससे वज़न कम होता है, इससे मोटापा बढ़ता नहीं है, इससे फैट कन्वर्जन नहीं होती है, इससे हमारा एनर्जी, एनर्जी का लेवल बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है, हमारा डाइजेशन इतना अच्छा रहता है कि constipation, गैस, acidity ऐसी सारी प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं। हमारे बॉडी में ये सारी चीज़ें एंटीऑक्सीडेंट भी है, तो हमारे बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ता है जो बहुत ही ज़रूरी है। इतना ही नहीं, सबसे अच्छा फ़ायदा यह है कि ये सारे फूड खाने से हमारा एंग्जाइटी लेवल और स्ट्रेस लेवल भी बहुत अच्छी तरह से मेंटेन होता है। तो ये सारे फूड खाते रहिए, खिलाते रहिए और मुस्कुराते रहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली इसे लाइक कीजिए। आप हर बार जैसे इसे शेयर करते हैं उसी तरह से अच्छे, अच्छी तरह से शेयर कीजिए जिनको इनकी इसकी ज़रूरत है। जो भी आपके प्रॉब्लम्स हैं उसे कमेंट में लिखिए और मुझे बताइए। अगर आपको इसके विरुद्ध के एसिडिक आहार के बारे में जानना है तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए, तो मैं डेफिनेटली एसिडिक आहार पर भी एक वीडियो बनाऊंगा। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमेशा हमारे साथ बने रहिए। हेल्दी रहिए, be healthy and stay healthy. Thank you very much.